अब इसमें सबसे अच्छा क्या होता है कि अगर आपको कभी यह दे रहे ना कि यह वाला ट्राइंगल सिमिलर करूं मौम्मद अर्मान कहा गया कि यहां पर आपको उसने कह दिया कि सर यह है हमारे पास ट्राइंगल एपी सिमिलर टूबी सीपी तो एक कुश्चन देखिए बाकी तीनों पार्ट अपना भगाएंगे तो सबसे पहले बिटे एई इपी को मेंशन करो है कहां सबसे ज़्यादा जरूरी होता है कि आप उसे मेंशन कर लें कि एई इपी हमारा है कहां ठीक है और सी डी पी को मेंशन करो कहां है है ठीक है वहीं सी डी पी यह दो ट्राइंगल हो गया आपके पास अब अगर इन ट्राइंगल को सिमिलर करना है तो सिमिलर करने की सबसे आसान प्रोपर्टी कौन सी है अगर प्रोपर्टी कि आप मुझे पता सकते हो और प्रोपर्टी को दिमाग में रखो और आप क्या मुझे बता सकते हो कि इन में से कौन से दो एंगल एक्वल है चाहब चाहबस कुंसे नाइन्टीटिउड यह वाय उसने काहा है एल्टिट्व एडीजी लेकिन यह यहां पे सिंबल कि यह वाय फिल गर इंदिया आइंटी कि अधर और यह भी नाइन्टी यहां पे अधर आसान यह खोता कि आप उसमें नाम लिख लिया करो तो आप कह सकते हो एंगल वन एंगल वन एक्वास्ट वेंगल टू एच नाइंटी डिवी और सर दूसरा यह हो जाएगा अंगल एपी ए और सी पीडी इसन वह वी यह होता है ने क्वापर्टी होती है वर्टिकली आप अपर्टिकली आप तो आप इसका नाम लिख दीजे 3 और इसका नाम लिख दीजे 4 तो आप कह दीजे 3 वजट को वर्टिकली आप जेख सकते हो नाइंगल एपी इस सिमिलर टू टू ट्राइंगल सीडी नहीं अगर अजला साभ हो गया क्या हम जी सब्सक्राइब जरूरी कॉल लाए थी अब डिजिटल में मजए हैं कहां से ओपिस से आई थी तर फादर के लिए थी अब दो मिनट का अब रहे हैं कि अब दो मिनट का प्रेंशाला क्लास स्टाट करें इसी लिए पर जोइन के जोइन करें जोइन को अल्रेट ही हो हुमाओं कर दो मिनट के गुम जाना है आजी बटालियन क्या हो रहा है मर्जिया डॉक्टर मर्जिया कैसी है आप जी आवाज आ रही हैं को अब ब्रेक सुनकर सब भाग गए है यह भी सही है चलो जी आप भी बाग रहे हैं दो मिनट आप सब लोग रेस्ट करो वला है तरश नग्लौन के ड्रेक सुनक वर्जा है वलाँ बाहे है जड़िया गुम्लाँ आपले कर लिए पिना घ्राईर्प्टर र्राउट जप्टर्वां को बाढी कर दो इंड हाई पृ़िया फाल है है भी है झाल झाल